नमस्कार सासरीकाल आदाब मेरा नाम डाक्टर इजबान उसेन और आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल एग्रिकल्चर वर्ल्ड पिलस एग्रिकल्चर वर्ल्ड पिलस में आपका स्वागत है आज मैं बात करने वाला हूँ एक नए प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है डिमांड डिमांड क्या है डिमांड के क्या क्या फायदे हैं डिमांड का इस्तिमाल कौन कौन से कीटों को नियंतित करने में किया जाता है डिमांड का इस्तिमाल कहां पर किया जाता है डिमांड की खुराग पिटी लिटर पानी की दर से कितनी होनी चाहिए इन सभी पॉइंट्स पर आज मैं बात करने वाला हूँ हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें चलिए शुरू करते हैं डिमांड क्या है डिमांड एक बहु आयामी कीट नाशक है यानि एक से ज़्यादा कीटों को नियंतित करता है इसमें कीटों को तेजी से मारने की छमता और बेहतरीन अवसिष्ट गुण होते हैं इसमें चौथी प्योड़ी का सिंथेटिक पराथराइट लेमडा सालोथरीन होता है ये CS formulation में होता है इसका मतलब होता है capsule suspension जो अत्यादूनिक, i-cap, polymer, capsule लीकरन तकनीक द्वारा सनच्चित होता है ये तकनीक बरतमान में उपलब्द कई SC formulation से आगे है इसलिए ये कीटों से लंबे समय तक सुरक्चा पिर्दान करती है आईए बात कर लेते हैं डिमांड के क्या-क्या फाइदे हैं ये कीटों पर तेजी से हमला करता है जिससे कीट कुछ ही मिंटों में मर जाता है इसका असर कीटों पर लंबे समय तक बना रहता है इसलिए इस्प्रे के बाद कीट दिखाई नहीं देते हैं ये कीटों की एक विस्तरिस रंखला को नियंतित करता है और ये एक विस्तरिस रंखला की सतय का भी काम करता है ये जल्दी और आसानी से पानी में गुल जाता है क्योंकि ये बाटर बेस्ट होता है इसके इस्तिमाल से कहीं भी किसी भी पिरकार का धबा दिखाई नहीं देता है इस उत्पाद की स्मेल बहुत कम होती है इसलिए इसको कहीं भी इस्तिमाल किया जा सकता है इसकी सेल्फ लाइफ 24 महीने की होती है यानि इसको दो साल तक सुरक्षित रखा जा सकता है डिमांड का पिरियोग एकदम सुरक्षित है इसका मनुस पर किसी भी पिरकार का कोई दबाव नहीं होता है आए बात कर लेते हैं डिमांड कौन कौन से कीटों को नियंतित करता है डिमांड का इस्तिमाल काक्रोच घरेलू मक्षियां और मच्छों को मारने के लिए किया जाता है आए बात पिरसार द्वारा सकरिये संगटक कैपसूल से बाहर निकलने लगता है और कीडों में तुचा की बाहरी पर्त के अधियम से पिर्वेश कर जाता है जिसके कारण कीटों को लगबा हो जाता है और अंत में कीट मर जाता है आए बात कर लेते हैं डिमांड की डोज प्रती लिटर पानी की दर से कितनी होनी चाहिए डिमांड की खुराग 15-20 एमल प्रती लिटर पानी की दर से छड़काओ किय करें आए बात कर लेते हैं डिमांड की पैकिंग साइज कितने पिरकार की होती है डिमांड की पैकिंग साइज 100 एमल और एक लीटर की पैकिंग साइज में उफलब्द है आए बात कर लेते हैं डिमांड का एक लीटर का खर्च कितना आता है डिमांड का एक लीटर का खर्च लगबग शाड़े आड़ सो रुपय आता है इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेर करना ना भूले क्योंकि शेर करने से हमारा होसला बुलंद ह होता है नमस्कार सासरीकाल आदाब धन्यवाद